नमस्कार दोस्तों, Insurance Technical पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहां आपको मिलती है सिर्फ और सिर्फ इंश्योरेंस की जानकारी इंश्योरेंस प्रोफेशनल के द्वारा, वह भी बिल्कुल आसान भाषा में। दोस्तों, आज की चर्चा का विषय है एलआईसी का नया पेंशन प्लान, जिसका नाम है जीवन धारा टू। इसे एलआईसी ने 22 जनवरी 2024 को मार्केट में लाया है और इसका टेबल नंबर है आठ सौ बहत्तर एट सेवन टू। यह एक डेफर्ड एन्युटी प्लान है जिसमें सिंगल प्रीमियम और रेगुलर प्रीमियम दोनों की सुविधा उपलब्ध है। इस प्लान में एलआईसी ने बिल्कुल ही नए ऑप्शन को मार्केट में लाया है। कुछ ऐसे ऑप्शंस हैं जो मार्केट में पहले थे ही नहीं। इस प्लान में ऐसी तीन चीजें हैं जो इसे खास बनाती हैं। पहली है इसमें टॉप अप की सुविधा, जिसके तहत पॉलिसी लेने के बाद भी आपके पास जब भी पैसा आए आप टॉप अप करके अपनी पेंशन की राशि को बढ़ा सकते हैं। दूसरी है, फ्यूचर में पैसे की जरूरत पड़ती है तो अपनी जरूरत को पूरा करने के लिए आप अपनी जरूरत के अनुसार एक लमसम पेमेंट का विड्रॉल कर सकते हैं और उसी के अनुसार आपका पेंशन कम हो जाएगा। और तीसरी खास बात है पेंशनधारी के जीते जी रिटर्न ऑफ प्रीमियम का ऑप्शन, और साथ ही साथ इस पॉलिसी में गारंटेड रिटर्न भी है। मतलब पॉलिसी लेने वाले को पॉलिसी लेते समय ही पता होगा कि कितना प्रीमियम भरेंगे तो कितने की पेंशन मिलेगी। चूंकि यह एक डेफर्ड एन्युटी प्लान है तो सबसे पहले डेफर्ड एन्युटी का मतलब समझ लीजिए। डेफर्ड का मतलब होता है स्थगित, मतलब आप जब पॉलिसी लेते हैं उसी समय पेंशन नहीं मिलता, पेंशन उसके कुछ साल के बाद मिलता है। जैसे इस पॉलिसी में एक साल से पंद्रह साल बाद तक पॉलिसी लेने की सुविधा है। पॉलिसी लेने के जितने साल बाद पेंशन शुरू होता है उसको डेफरमेंट पीरियड कहते हैं। एन्युटी को आप सिंपली पेंशन कह सकते हैं। तो आप डेफर्ड एन्युटी प्लान को पॉलिसी लेने के कुछ समय बाद पेंशन शुरू होने वाला प्लान कह सकते हैं। किसी भी पेंशन प्लान के लिए जरूरी होता है उसके ऑप्शंस को समझना। तो चलिए सबसे पहले इस प्लान के अंतर्गत उपलब्ध पेंशन के ऑप्शन के बारे में जानते हैं। इस प्लान में टोटल ग्यारह ऑप्शन है। इनमें से ऑप्शन वन से लेकर ऑप्शन नाइन तक रेगुलर प्रीमियम के ऑप्शन के लिए हैं और इनमें से एक से लेकर सात तक सिंगल लाइफ के लिए हैं और आठ और नौ जॉइंट लाइफ के लिए हैं। ऑप्शन दस और ऑप्शन ग्यारह सिंगल प्रीमियम के लिए हैं। इनमें से ऑप्शन टेन सिंगल लाइफ के लिए है और ऑप्शन इलेवन जॉइंट लाइफ के लिए। सभी ऑप्शन के अंतर्गत सर्वाइवल और डेथ बेनिफिट मुख्यतः दो पार्ट में डिवाइडेड है। डेफरमेंट पीरियड के दौरान सर्वाइवल और डेथ बेनिफिट और दूसरा डेफरमेंट पीरियड के बाद यानी कि पेंशन शुरू होने के बाद का सर्वाइवल और डेथ बेनिफिट। पहले बात करते हैं डेफरमेंट पीरियड के दौरान सर्वाइवल और डेथ बेनिफिट के बारे में। तो इस पीरियड में कोई भी सर्वाइवल बेनिफिट नहीं मिलता। यदि डेफरमेंट पीरियड के दौरान बीमा धारक की डेथ होती है तो उसका जितना प्रीमियम पे किया होता है उसका एक सौ पांच प्रतिशत नॉमिनी को मिल जाता है। और डेफरमेंट पीरियड के बाद यानी कि पेंशन शुरू होने के बाद जो सर्वाइवल और डेथ एंड बेनिफिट है वह सभी ऑप्शन के लिए अलग अलग है।
आइए इसे सभी ऑप्शन के साथ समझते हैं। पहला ऑप्शन है life annuity for single life. इस ऑप्शन के तहत बीमा धारक जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और उनकी मृत्यु के बाद पेंशन बंद हो जाएगी और इसमें किसी प्रकार का डेथ बेनिफिट की पेमेंट नहीं होगी। दूसरा ऑप्शन है life annuity with return of premium for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और उनकी मृत्यु के बाद इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था नॉमिनी को सारा प्रीमियम का भुगतान हो जाएगा। यहाँ ध्यान रखें, सिर्फ बेस प्रीमियम वापस होगा, उसके ऊपर जो टैक्स लगता है यानी कि जीएसटी वो वापस नहीं होगा। जो तीसरा ऑप्शन है life annuity with 50% return of premium after attaining age 75 years for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और जब पेंशनधारी की उम्र 75 वर्ष पूरी हो जाएगी तो इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था उसका 50% पेंशनधारी को वापस मिल जाएगा। पेंशनधारी की डेथ के केस में डेथ यदि 75 वर्ष पूरे होने के पहले होती है तो नॉमिनी को 100% प्रीमियम वापस होगा। यदि डेथ 75 वर्ष पूरे होने के बाद होती है तो 50% प्रीमियम वापस होगा, क्योंकि पेंशनधारी को ऑलरेडी 50% का भुगतान हो चुका होगा। जो चौथा ऑप्शन है annuity option for life annuity with 100% return of premium after attaining age 75 years for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और जब पेंशनधारी की उम्र 75 वर्ष पूरी हो जाएगी तो इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था उसका 100% पेंशनधारी को भुगतान हो जाएगा। पेंशनधारी के डेथ के केस में यदि डेथ 75 वर्ष पूरे होने के पहले होती है तो नॉमिनी को 100% प्रीमियम वापस होगा। जो पांचवा ऑप्शन है annuity option 5 life annuity with 50% return of premium attaining age of 80 year for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और जब पेंशनधारी की उम्र 80 वर्ष पूरी हो जाएगी तो इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था उसका 50% पेंशनधारी को वापस मिल जाएगा। पेंशनधारी की डेथ के केस में यदि डेथ 80 वर्ष पूरे होने के पहले होती है तो नॉमिनी को 100% प्रीमियम वापस होगा और यदि डेथ 80 इयर्स पूरे होने के बाद होती है तो 50% प्रीमियम वापस होगा, क्योंकि पेंशनधारी को ऑलरेडी 50% का भुगतान हो चुका होगा। जो छठा ऑप्शन है life annuity with 100% return of premium after attaining age 80 years for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलती रहेगी और जब पेंशनधारी की उम्र 80 वर्ष पूरी हो जाएगी तो इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था उसका 100% पेंशनधारी को वापस मिल जाएगा। पेंशनधारी के डेथ के केस में यदि डेथ 80 इयर्स पूरे होने के पहले होती है तो नॉमिनी को 100% प्रीमियम का भुगतान होगा। जो सातवां ऑप्शन है life annuity with 5% return of premium after attaining age 60 years to 95 years for single life. इस ऑप्शन के तहत पेंशनधारी जब तक जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलता रहेगा और जब पेंशनधारी की उम्र छिहत्तर वर्ष पूरी हो जाएगी तो इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितना पैसा एलआईसी को दिया था उसका पांच प्रतिशत हर साल वापस मिलेगा और यह पेंशनधारी की उम्र 95 इयर्स पूरे होने तक मिलेगा। पेंशनधारी के डेथ के केस में बीमा धारक को जितना प्रीमियम रिफंड हुआ होगा वो माइनस करके बाकी प्रीमियम का भुगतान हो जाएगा। जो आठवां ऑप्शन है life annuity for joint life, यह ऑप्शन बिल्कुल वन की तरह है, फर्क सिर्फ इतना है कि इसमें ज्वाइंट लाइफ की कवरेज होती है। जब तक दोनों पेंशनधारी में से कोई भी जीवित रहते हैं 100% पेंशन मिलती रहेगी और दोनों की मृत्यु के बाद पेंशन और पॉलिसी दोनों बंद हो जाएगी। जो नौवां ऑप्शन है life annuity with return of premium for joint life, इस ऑप्शन के तहत जब तक दोनों पेंशनधारी जीवित हैं उन्हें 100% पेंशन मिलती रहेगी और दोनों की मृत्यु के बाद इस पॉलिसी को लेने के लिए जो प्रीमियम का भुगतान हुआ था वह नॉमिनी को वापस मिल जाएगा। जो दसवां ऑप्शन है annuity with return of purchase price for single life, यह बिल्कुल ऑप्शन टू की तरह है, फर्क सिर्फ इतना है कि यह सिंगल प्रीमियम के ऑप्शन के लिए है। इसके अंतर्गत जब तक पेंशनधारी जीवित हैं उन्हें पेंशन मिलेगी, उनकी डेथ के बाद प्रीमियम नॉमिनी को वापस हो जाएगा। जो ग्यारहवां ऑप्शन है life annuity with return of purchase price for joint life, यह ऑप्शन भी सिंगल प्रीमियम के लिए है। इस ऑप्शन के अंतर्गत जब तक दोनों पेंशनधारी में से कोई भी जीवित रहता है उसको 100% पेंशन मिलती रहेगी और दोनों की मृत्यु के बाद इस पॉलिसी को लेने के लिए पेंशनधारी ने जितने प्रीमियम का भुगतान किया था वह नॉमिनी को वापस मिल जाएगा। अब जानते हैं इस पॉलिसी को लेने के लिए आवश्यक मापदंड और उसकी शर्तों के बारे में। इस पॉलिसी को लेने के लिए जो मिनिमम एज एट एंट्री है वह 20 इयर्स है और यह सभी ऑप्शन के लिए सेम है। जो मैक्सिमम एज एट एंट्री है वह अलग-अलग ऑप्शन के लिए अलग-अलग है, जिसे आप यहां देख सकते हैं, जैसे कि ऑप्शन 1, 2, 8, 9, 10 एंड 11 के लिए 80 इयर्स माइनस डेफरमेंट पीरियड है। डेफरमेंट पीरियड यानी कि पेंशन कितने साल बाद शुरू होनी चाहिए। तो रेगुलर प्रीमियम के लिए मिनिमम डेफरमेंट पीरियड 5 इयर्स का है और मैक्सिमम डेफरमेंट पीरियड 15 इयर्स का है। सिंगल प्रीमियम के लिए मिनिमम डेफरमेंट पीरियड 1 ईयर का है और मैक्सिमम डेफरमेंट पीरियड 15 इयर्स का है। वेस्टिंग एज यानी कि पेंशन मिलना शुरू होने की एज, तो रेगुलर प्रीमियम के लिए यानी कि ऑप्शन 1 से ऑप्शन 9 के लिए मिनिमम वेस्टिंग एज 35 इयर्स है और सिंगल प्रीमियम के लिए यानी कि ऑप्शन 10 और 11 के लिए मिनिमम वेस्टिंग एज 31 इयर्स है। मैक्सिमम वेस्टिंग एज अलग-अलग ऑप्शन का अलग-अलग है, जिसे आप इस टेबल में देख सकते हैं। Premium payment term, regular premium के लिए बीमा धारक जितने वर्ष का डेफरमेंट पीरियड सेलेक्ट करेंगे उतने वर्ष तक प्रीमियम का भुगतान करना होगा। सिंगल प्रीमियम के लिए पॉलिसी लेते समय प्रीमियम सिर्फ एक बार भरना होगा। मिनिमम पेंशन पॉलिसी लेते समय कम से कम उस वैल्यू की पॉलिसी लेनी होगी जिसके तहत मिनिमम मंथली पेंशन एक हजार रुपए का मिले। इसी प्रकार क्वार्टरली मोड चुनते हैं तो उन्हें मिनिमम उस वैल्यू की एन्युटी परचेज करनी होगी जिसके तहत क्वार्टरली पेंशन कम से कम तीन हजार का मिले, हाफ ईयरली के लिए छह हजार और एनुअल मोड के लिए बारह हजार मिनिमम पेंशन होना चाहिए। पॉलिसी के अंतर्गत डेथ बेनिफिट के तीन ऑप्शन अवेलेबल हैं, जिनमें से किसी एक का चुनाव बीमा धारक को पॉलिसी लेते समय करना होगा, जिसे वह जब तक जीवित हैं चेंज कर सकते हैं और उसी के अनुसार नॉमिनी को डेथ बेनिफिट का भुगतान होगा। पहला है लमसम डेथ बेनिफिट के इस ऑप्शन के तहत नॉमिनी को बीमा धारक की मृत्यु के बाद सारा पैसा एक साथ मिल जाता है। दूसरा ऑप्शन है एनुअटाइजेशन ऑफ डेथ बेनिफिट। इस ऑप्शन के तहत डायरेक्ट पैसा नहीं मिलता, बल्कि उस पैसे से उस समय इमीडिएट एन्युटी की पॉलिसी मिलती है और नॉमिनी को रेगुलर पेंशन मिलने लगता है। जो तीसरा ऑप्शन है इन इंस्टॉलमेंट का, इस ऑप्शन के तहत नॉमिनी को सारा पैसा एक साथ नहीं मिलता, बल्कि चुने हुए पीरियड पांच, दस या पंद्रह साल तक मंथली, क्वार्टरली, हाफ ईयरली या ईयरली इंस्टॉलमेंट के रूप में मिलता है। इनकम टैक्स, इस पॉलिसी के अंतर्गत जो भी पेंशन या डेथ बेनिफिट का भुगतान होगा वह इनकम टैक्स के रेगुलेशन के अनुसार उस पर टैक्स लगेगा। लोन, इस पॉलिसी के अंतर्गत डेफरमेंट पीरियड खत्म होने के बाद लोन की सुविधा उपलब्ध हो जाती है और सिंगल प्रीमियम के लिए पॉलिसी लेने के तीन महीने बाद ही लोन की सुविधा उपलब्ध हो जाती है। इस पॉलिसी के अंतर्गत जहां भी ज्वाइंट लाइफ की कवरेज है, आप जान ले ज्वाइंट लाइफ में आप अपनी पत्नी को, माता को, पिता को, दादा को, दादी को, पोता को, पोती को, भाई को, बहन को भी ऐड कर सकते हैं। आइए इस पॉलिसी को एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मिस्टर लगन, जिनकी उम्र 45 वर्ष है, उन्होंने ऑप्शन टू यानी कि life annuity with return of premium for single life की पॉलिसी ली। डेफरमेंट पीरियड के रूप में उन्होंने 15 वर्ष का चुनाव किया तो उन्हें 15 साल तक प्रीमियम का भुगतान करना होगा। मिस्टर लगन हर साल पचास हजार प्लस जीएसटी का प्रीमियम भरना चाहते हैं तो 15 साल में मिस्टर लगन टोटल सात लाख पचास हजार रुपए प्रीमियम के रूप में भरेंगे। पॉलिसी के 15 साल पूरे होने के बाद उन्हें हर साल छियासी हजार सात सौ चालीस रुपए का पेंशन जिंदगी भर मिलेगा और वो जब भी इस दुनिया को छोड़ के जाएंगे उनके बाद सात लाख पचास हजार रुपए नॉमिनी को वापस मिल जाएंगे। यदि मिस्टर लगन के साथ अनहोनी डेफरमेंट पीरियड के दौरान होती है तो उस समय तक मिस्टर लगन ने जितना प्रीमियम भरा होगा उसका 105% नॉमिनी को मिल जाएगा। अब सिंगल प्रीमियम के एग्जाम्पल को देखते हैं। मिस्टर लगन जिनकी उम्र 45 वर्ष है, उन्होंने ऑप्शन 10 यानी कि life annuity with return of purchase price for single life की पॉलिसी ली है। डेफरमेंट पीरियड के रूप में उन्होंने 15 वर्ष का चुनाव किया है। मिस्टर लगन सिंगल प्रीमियम के रूप में 5 लाख रुपए प्लस जीएसटी का भुगतान करते हैं। पॉलिसी के 15 वर्ष पूरे होने के बाद उन्हें हर साल पंचानवे हजार छह सौ पचास रुपए का पेंशन जिंदगी भर मिलेगा। उसके बाद नॉमिनी को 5 लाख रुपए वापस हो जाएंगे। यदि मिस्टर लगन के साथ अनहोनी डेफरमेंट पीरियड के दौरान होती है तो नॉमिनी को पांच लाख पच्चीस हजार रुपए का भुगतान हो जाएगा। तो दोस्तों, यह पॉलिसी ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगहों पे उपलब्ध है। ऑफलाइन में आप एलआईसी के एजेंट के माध्यम से इस पॉलिसी को ले सकते हैं और ऑनलाइन में एलआईसी की वेबसाइट या वेब एग्रीगेटर के माध्यम से ले सकते हैं। तो दोस्तों, इस पॉलिसी से जुड़ा आपके पास कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में लिखें। इस वीडियो को लाइक करके मुझे प्रोत्साहित जरूर करें और सबसे महत्वपूर्ण, यदि आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और जुड़ जाएं हमारे साथ इंश्योरेंस प्रोफेशनल से इंश्योरेंस की जानकारी के लिए। और अंत में अपना कीमती समय निकालकर इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।